डियर स्टूडेंट्स, चलिए स्टार्ट करते हैं हम class 10th के लिए सब्जेक्ट Science को पढ़ना। जैसा कि जानते हैं हम लोग Science में भी नियंत्रण एवं समन्वय चैप्टर को पढ़ रहे हैं। इस नियंत्रण समन्वय वाले चैप्टर में हम लोगों ने इस एनसीईआरटी बुक से बीच वाले जो प्रश्न उत्तर होते हैं उसको हम लोगों ने अभी स्टार्ट किया है करना। तो तीन नंबर क्वेश्चन तक स्टार्ट किया है हम लोगों ने। चलिए आगे हम लोग बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर चार को करना स्टार्ट करते हैं। तो क्वेश्चन नंबर फोर लिखा जाए पहले क्वेश्चन, क्योंकि पिछले क्लास में हम लोग क्वेश्चन नंबर तीन तक के डिस्कस किया था और भी दो क्वेश्चन हम लोगों के छूट गए थे। तो चलिए चौथे नंबर क्वेश्चन लिखा जाए। क्वेश्चन है, किसी सहारे के चारों ओर, किसी सहारे के चारों ओर एक प्रतान की वृद्धि में, एक प्रतान की वृद्धि में ऑक्सिन हार्मोन, ऑक्सिन हार्मोन किस प्रकार सहायक है? ऑक्सिन हार्मोन किस प्रकार सहायक है? जी हाँ, क्वेश्चन नंबर फोर क्या बोल रहे हैं कि जो पादपों में प्रतान होते हैं उस प्रतान के लिए अगर बात किया जाए तो ऑक्सिन हार्मोन किस प्रकार सहायता प्रदान करता है उस पादप के लिए जिसमें प्रतान होते हैं। तो इसका आंसर लिखा जाए पहले, फिर हम लोग समझेंगे। आंसर लिखा जाए, प्रतान स्पर्श के प्रति, प्रतान स्पर्श के प्रति संवेदनशील होता है, संवेदनशील, संवेदनशील होता है, पूर्ण विराम। प्रतान जैसे ही किसी स्पर्श के संपर्क में आते हैं, प्रतान जैसे ही किसी स्पर्श के संपर्क में आते हैं, कॉमा, ऑक्सीन दूसरे ओर विसरित हो जाता है, ऑक्सीन दूसरी ओर, दूसरी ओर विसरित हो जाता है, जिसके उस ओर कोशिकाएं, जिसके उस ओर मतलब उस मतलब दूसरी ओर, उस ओर कोशिकाएं अधिक लंबी होने लगती है, अधिक लंबी होने लगती है। इस प्रकार, इस प्रकार वह सहारे के चारों ओर लिपटकर, सहारे के चारों ओर लिपट कर पौधों को पौधों को सहायता प्रदान करती है, पौधों को सहायता प्रदान करती है। देखिए क्वेश्चन क्या बोल रहे हैं कि अगर कोई भी पादप का जो प्रतान होते हैं, इसको प्रतान कहते हैं लर वाला भाग को, लर वाला में जो लपेटता है, और तो बोला जा रहा है कि प्रतान में जो है ऑक्सीन हार्मोन का क्या सहायक है। अभी तो हम लोग सीखे कि ऑक्सीन हार्मोन सिर्फ पादप को बढ़ाता है, जबकि प्रतान की वृद्धि में, तना शाखा के वृद्धि में जिब्रेलिन हार्मोन काम करता है। आपको पता होना चाहिए कि जैसे ही प्रतान अगर लपेटता है तो इसके विपरीत ओर वो पौधों में ऑक्सीन हार्मोन स्रावित होता है। ये दूसरी ओर, यानी कि जब तक कोई लर का प्रतान किसी को लपेटेगा नहीं तब तक इसका जो मुंह है, यानी कि इसका जो वृद्धि है आगे की ओर नहीं होगा। इसलिए ध्यान रखिए कि कोई भी लर वाला पौधा है जिसमें प्रतान होते हैं, तो अगर सबसे पहले प्रतान की सहायता से किसी वस्तु को आ, टच करता है, यानी कि बहुत ही ये स्पर्श स्पर्श करने वाला ये संवेदनशील भाग होता है किसी भी पौधे का, यानी कि सबसे पहले जैसे हम लोग किसी को कैसे टच करते हैं, वैसे ही ये पौधा का प्रतान ही है जो किसी भी वस्तु को टच करता है, उसको अपने अंडर में ले लेता है, उसको चारों तरफ से घेर लेता है। और जैसे ही चारों तरफ से घेरता है, इसके बदले में इसके दूसरी ओर लिखे हैं कि इस पौधा में ऑक्सीन हार्मोन आया। जैसे ही इसमें, यानी कि जब तक ये प्रतान घेरेगा नहीं चारों तरफ से तो ऑक्सीन पौधा में आएगा नहीं, क्योंकि ये उल्टा प्रोसेस होता है। जैसे ही प्रतान किसी स्पर्श को लपेट लिया अपने अंदर में, जैसे जिसको छुआ उसको लपेट लिया, अब उसको लपेटने के दौरान ही ऑक्सीन हार्मोन उस पौधे में आ जाते हैं, सिवाय अब वो आगे बढ़ेगा। जैसे ही आगे बढ़ेगा फिर से अगला प्रतान जो है लपेटेगा, फिर ऑक्सीन हार्मोन मिलेगा तो फिर आगे बढ़ेगा। इस तरीके से लर जो है आगे का भाग लपेटते रहते हैं और आगे की क्रिया ये बढ़ते रहती है। तो इस तरीके से हम लोग यहाँ पे पढ़े कि एक प्रतान को भी ऑक्सीन सहायक है, यानी कि प्रतान अगर नहीं होगा तो ऑक्सीन फिर आएगा नहीं, तो पौधों में वृद्धि नहीं होगी। तो इस तरीके से सहायता प्रदान करता है। चलिए अब प्रश्न का सबसे अंतिम भाग को देखते हैं, सबसे अंतिम वाले क्वेश्चंस को डिस्कस करते हैं। तो चलिए पांचवा नंबर क्वेश्चन क्या है पहले इसको डिस्कस कर लेते हैं। क्वेश्चन पहले लिख लेते हैं क्या है क्या है नहीं। क्वेश्चन है, लिखा जाए जलानुवर्तन दर्शाने के लिए, जलानुवर्तन जलानुवर्तन दर्शाने के लिए एक प्रयोग की अभिकल्पना कीजिए। जलानुवर्तन दर्शाने के लिए एक अभिकल्पना की एक अभिकल्पना, प्रयोग की अभिकल्पना कीजिए। यानी कि दोस्त अब इसमें क्या बोल रहा है कि एक एक्सपेरिमेंट करना है, एक प्रयोग करने के लिए बोल रहा है कि आप जलानुवर्तन को दिखाने के लिए एक जो है प्रयोग दिखाइए, एक अभिकल्पना कीजिए। अब एक प्रयोग की अभिकल्पना करना है तो सबसे पहले हम इसके पांचवा के उत्तर को पहले लिख लेते हैं, पहले इसके आंसर को ना पहले लिख लेते हैं, तब समझते हैं कि क्या प्रयोग था। तो उत्तर में ऐसे करके लिखिएगा प्रयोग, यानी हम लोग क्या-क्या प्रयोग कर रहे हैं उस प्रयोग को ही हम लोग यहाँ पे लिखेंगे, ठीक है। लिखने के बाद आप पहले प्रयोग को हम आपको बोलकर लिखवा दे रहे हैं, आप लिख लीजिए, फिर उसके बाद हम चीज़ों को बढ़िया तरीके से समझा देते हैं कि जलानुवर्तन को हम लोग आ, कैसे दिखाएंगे एक प्रयोग के माध्यम से। तो लिखा जाए, प्रयोग का एरो देंगे, लिखेंगे कांच का बना एक डब्बा है, कांच का एक बन, कांच का बना एक डब्बा है, पूर्ण विराम। इसमें मिट्टी और खाद का मिश्रण है, इसमें मिट्टी और खाद का मिश्रण है, कॉमा, इसके एक सिरे पर एक पौधा लगाया, इसके एक सिरे पर एक पौधा लगाया, पूर्ण विराम। डिब्बे में पौधे के विपरीत दिशा में, डिब्बे में पौधे के विपरीत दिशा में एक कीप, एक कीप, कीप, कीप बताते हैं क्या है, एक कीप मिट्टी में, मिट्टी में गाड़ दिया, मिट्टी में गाड़ दिया, पूर्ण विराम। पौधों को उसी कीप के द्वारा, पौधों को उसी कीप के द्वारा पानी दिया, पानी दिया, पूर्ण विराम। लगभग एक सप्ताह बाद, लगभग एक सप्ताह बाद पौधों के निकट की मिट्टी हटाकर, पौधों के निकट की मिट्टी को हटाकर ध्यान से देखा तो, ध्यान से देखा तो हमें यह पता चला कि, हमें यह पता चला कि पौधों की जड़ें, पौधों की जड़ें कीप की तरफ आगर आकर्षित हुई हैं, कीप की तरफ आकर्षित हुई हैं, जो जलानुवर्तन को प्रदर्शित कर रहा है, जो जलानुवर्तन को प्रदर्शित कर रहा है। चलिए, सबसे पहला बात कि इसमें एक प्रयोग करना है। अब जो आप प्रयोग लिखे हैं उसके नीचे फिगर भी बनाना है। अब फिगर कैसा बनाना है वो आप अच्छे ढंग से समझिए। सबसे पहले एक शीशा का बना हुआ एक आपको डब्बा लेना है। तो ये हम कांच का एक बना हुआ क्या ले लिया, डब्बा। अब इसमें हम लोग क्या भर दिए, इसमें ढेर सारा ना मिट्टी के भर दिए इस डब्बा में। और इस डब्बा में मिट्टी के साथ साथ इसमें थोड़ा सा खाद मिला भी दिए, यानी कि खाद मिला हुआ मिट्टी इसमें हम लोग डाल दिए। किसमें, तो कांच का एक डब्बा है इसी में। ये हो गया हम लोगों को मिट्टी, ये हो गया मिट्टी। अच्छा, उसके बाद एक तरफ आपको पेड़ लगाना है, पौधा लगाना है, चाहे कोई सा भी पौधा हो। ये हो गया हम लोगों को पौधा। तो पौधा लगाइएगा तो इसका जड़ ऐसे ऐसे करके होगा। पौधा तो आप लगा दिए, उसके बाद आपको क्या करना है, एक तरफ पौधा लगाना है तो दूसरी तरफ क्या करना है, आपको कीप डालना है। अब कीप किसको कहते हैं, जैसे कि तेल डालने वाला नहीं होता है, ऐसे करके ऐसे करके कीप होता है, ठीक है। उसी कीप को मिट्टी में गाड़ देना है। ये कीप है, इस कीप को एक और थोड़ा सा दूर में, यानी यहाँ पौधा है तो दूसरे तरफ हम लोग, यानी कि दूसरी दिशा में एक कीप को गाड़ दे रहे हैं। ये हम लोगों का क्या है, कीप। अब क्या करना है आपको, रोज रोज पानी देना है। तो पौधा के पास पानी नहीं देना है, पानी इसमें हम लोग डालेंगे, पानी यहाँ देंगे। अब जैसे ही इसमें पानी देंगे, लगभग सात दिन तक पानी देना है। किसमें, कीप में। तो पानी दीजिएगा तो मिट्टी में यहाँ तक पानी सोखेगा, इधर पानी ही पानी रहेगा, यानी कि यहाँ पानी का मात्रा ज़्यादा होगा क्योंकि रोज रोज आप पानी इधर दे रहे हैं, है ना। तो खूब से खूब तो फैलेगा, यहाँ यहाँ तक के मिट्टी में फैल जाएगा पानी। अब रोज आप पानी दे रहे हैं, ऐसा सात दिन तक दीजिए। सात दिन तक दे दिए। जब सात दिन तक पानी दे रहे थे तब पौधों की जड़ें क्या देखा, जड़ को किससे मतलब है, जड़ आखिर मिट्टी में इसलिए ना धंसे रहते हैं कि वो पानी उनको मिले। तब आप रोपे हैं पौधा यहाँ, लेकिन दे रहे हैं पानी यहाँ, तो इसके जड़ें कहाँ आकर्षित होंगी, इधर की ओर आकर्षित होने लगी।
यानी कि जड़ आप सीधा लगाए थे, लेकिन अब जड़ किधर की ओर चल दी, जिधर पानी मिलने वाला है। तो इस तरीके से आकर्षित हुई। तब जो है से कि आप कुछ सात दिन के बाद यहाँ से मिट्टी उट्टी जो पौधा के पास से हटाइएगा तो पता चलेगा कि जड़ जो है किधर की ओर चल रहा था, तो जिधर हम पानी दे रहे थे उधर की ओर उसका जड़ें भागने लगी। तब इसी क्रिया को हम लोग कहते हैं जलानुवर्तन। जलानुवर्तन का मतलब क्या? पौधे की जड़ें जो हैं जल की खोज में अपनी अंग को बढ़ा रहे हैं। हम यहाँ पे पानी दे रहे हैं तो इनकी जड़ें कहाँ चल दी? जिधर पानी मिल रहा है उधर। तब इस प्रक्रिया से स्पष्ट है, यही एक प्रयोग था जिसको हम लोग यहाँ पे समझना था। तो आप प्रयोग तो लिख लिए हैं, उसके नीचे हमें आपको समझाने के लिए फिगर बना दिए हैं। इस फिगर को हम अभी आपको स्क्रीन पे शो कर रहे हैं। तो अब आपको दिख रहा होगा ये स्क्रीन पे आपको ये जलानुवर्तन का फिगर है, जो भी हम इसके पहले आपको बता रहे थे, यही स्क्रीन पे आपको हम अभी शो किए हैं। इसी फिगर को आपको उसके नीचे बना लेना है, ठीक है। अच्छा डायग्राम है ये, हम आपको समझाने के लिए थोड़ा सा रफली डायग्राम बनाए थे। तो जो अभी स्क्रीन पे दिख रहा है ये पांचवा के आ, उत्तर ही है जिसमें फिगर बनाना है हम लोगों को। तो प्रयोग जो लिखे हैं उसके बाद इस फिगर को बना लीजिए। तो दोस्त आज के लिए इतना ही, तब तक के लिए धन्यवाद। फिर हम लोग अगले क्लास में मिलेंगे न्यू टॉपिक्स के साथ। तो आज के लिए इतना, धन्यवाद।